divya bharti 14 फरवरी 1974 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे हिंदी फिल्मों की एक अभिनेत्री थीं, जिनकी अभिनय विविधता से उन्हें अपनी पीढ़ी के सबसे चित्ताकर्षक युवा अभिनेत्री होने का गौरव मिला। नब्बे के दशक से अपनी करियर की शुरुआत करने वाली दिव्या ने कई प्रकार के व्यावसायिक रूप से सफल गति चित्रों में अभिनय किया है। हिंदी फिल्मों के अलावा दक्षिण भारतीय सिनेमा में भी दर्शकों से उन्हें सकारात्मक प्रतिक्रिया मिली है। अधिक तत्परता से भारती ने अपनी करियर की शुरुआत तमिल एवं तेलुगु फिल्मों से ही की थी। अभिनय के अतिरिक्त भारती में एक प्रभावशाली व्यक्तित्व की छवि नजर आती थी। divya bharti जन्म 25 फरवरी 1974 मुंबई, भारत। मौत 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, उम्र 19। मुंबई, महाराष्ट्र, भारत। आवास मुंबई, भारत। राष्ट्रीयता भारतीय। पेशा अभिनेत्री। भारती ने अपने अभिनय की शुरुआत तेलुगु फिल्म बोब्बिली राजा से सन 1990 में की। शुरुआती समय में भारती को कम महत्व संबंधित भूमिकाएं दी जाती थीं। फिल्मी सफर में उन्हें सफलता हिंदी फिल्म विश्वात्मा से मिली। इसी फिल्म के सात समुंदर पार गाने से उन्हें एक अलग पहचान मिली। सन उन्नीस सौ बानवे तक भारती स्वयं को बॉलीवुड में एक सफल नायकत्व के रूप में स्थापित कर लिया था। अन्य फिल्में स्वरूप शोला और शबनम, एक नाटकीय फिल्म जिसमें भारती को निडर रास के भूमिका को दर्शाया। उन्नीस सौ बानवे में बनी प्रेम प्रसंगयुक्त फिल्म दीवाना में भारती के निष्पादन ने उन्हें फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेत्री के पुरस्कार से नवाजा गया। उन्नीस सौ बानवे उन्नीस सौ तिरानवे के मध्य तक भारती ने मात्र 19 वर्ष की आयु में चौदह सात हिंदी और सात दक्षिण भारतीय फिल्में की। अपने कम समय के करियर के दौरान मुख्यधारा के सिनेमा के अलावा भारती ने एक शक्तिशाली अभिनय की उत्पत्ति की। उनकी अंतिम पूरी की हुई फिल्में रंग, सह अभिनीत कमल सदाना और शतरंज, सह अभिनीत जैकी श्रॉफ थी, जिन्हें भारती के 5 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में रहस्यमय मरण के बाद जारी किया गया। यद्यपि भारती को अपने संपूर्ण करियर में कई अवनतियों का सामना करना पड़ा, उन्होंने खुद को ढूंढा और स्वयं को बॉलीवुड में एक सफल मुकाम बनाने में कामयाब भी रहीं। उन्नीस सौ तिरानवे में हुई उनकी रहस्यमयी मृत्यु से उनका करियर भी समाप्त हो गया। साजिद नाडियाडवाला से निकाह के बाद दिव्या का नाम और धर्म बदलकर शना नाडियाडवाला किया गया। हमारी कहानी आपको पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।